नमस्कार दोस्तो दोस्तो बॉसिंग्टन आप तो सुनाई होगा वाइट हाउस दोनिया के एक सबसे ताकत और सक्स का आधिकारिक निवास है लेकिन दोस्तो क्या आपको पता है कि जगर पर आज भी दोस्तो आज भी एक भूत मौजुद है जी हाँ दोस्तों वाइट हाउस ना सिर्फ किसी अमेरिकर राष्टपती का आधिका एक निवास है बलकि यह एक भूतिया जगह भी है जी हाँ दोस्तों एक भूतिया जगह वाइट हाउस में आज भी अमेरिका के सोलवे राष्टपती कौन थे पता है इम्राहन लिंकन का भूत है लिंकन के भूत को वाइट हाउस गोस्ट के नाम से भी जानते हैं दोस्तो कहते है कि जब से लिंकन की मौत हुई है तब से वाइट हाउस एक भूतिया जगह में तब्दिल हो गया है लिंकन की मौत प्राकरतिक नहीं थी दोस्तो और उनकी गोली मार कर हत्या की गी थी दोस्तों गोली मार कर उनके दोस्त वाड हिल लेमन ने एक बार बताया था कि लिंकन को दोस्तों तीन दिन पहले ही अपनी हत्या का आवास हो गया था लिंकन ने सपने में अपनी हत्या देगी थी Lincoln के bodyguard ने उन्हें मार डाला था Lincoln के बूध का जिक्र सबसे पहले एक photograph में मिलता है जिसमें Lincoln की पतनी Mary Todd Lincoln ने जब एक photo खिचवाई तो उस फैटो में उनके कंदे पर हात रखे हुए बूध को देखा जा सकता है दोस्तो इसके अलावा कई पूरो राष्टपती ने भी लिंकन के बेटरूम से कभी चलने तो कभी बात करने की आवाज आने की बात कहिए पूरो राष्टपती एलेनौर रुजवेल्ट की माने तो उन्होंने वाइट हाउस में पूरे दिन लिंकन की मौजुद्की को महसूस किया ब्रीटेन के पूर्व पीएम विश्टन चर्सिल वाइट हाउस में न रुकते चर्सिल ने कहा था कि चीज कमरे में वह रुके थे वहाँ पर एक कोने में आग जल रही थी लिंकन ठीक उसी जगह पर खड़े थे चर्सिल ने यहां तक कहा था कि दोस्तों कि लिंकन को मुश्कुराते हुई भी दिखा है और फिर थोड़ी दिर बाद वह गाइब हो जाते थे हालागी सन 1980 के बाद से किसी ने राष्ट्रपती की बूत को नहीं दिगा लेकिन लोगों का मानना है कि लिंकन की आत्मा वाइट हाउस में आज भी बटकती है तोस्तों कैसी लगी हमारी यह वीडियो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरू गरे